देवियों और सजन एक बार फिर से आपका स्वागत है कौन बनेगा चूतिया में मैं कंजूस सजन और आज पहली बार हमारे साथ हॉट सीट पर बैठे है स्रीमान चूतिया जी हाँ तो चूतिया जी आपके माबाप ने क्या सोच कर आपका नम चूतिया रखा था सार उस समय में बहुत छोटा था पूछ नहीं पाया कि क्यों ये नाम रखा है अब रख दिया तो रख दिया हो सकता है माबाप ने सोचा हो कि मैं कौन बनेगा चूतिया में जाओंगा इसलिए रखा हो क्यों चूतिया जी खेल प्राश्ण करने शने में आपको कुछ खेल की नियम बता देना चाहता हूँ यहांपर आपको मिलेगे लगह इंगे Okay 50 50 दूसरी फोन अफ्रेंड और अगर एक बाल आपने खेल प्रालम कर दिया तो उसके बाद आप कुट नहीं कर सकते हैं और अगर एक भी प्रशन का आपने गलत उतर दिया तो आप यहां से कोई भी धन रासी जीत कर नहीं जाएंगे जी सर शुरुआत कीजिए सर मेरे हिसाब से दो बच्चे हैं लेकिन मैं अपनी पतनी से कंफर्म होना चाहता हूँ इसलिए मैं फोन अफ्रेंड लाली जी को फोन लगाया जाएंगे हेलो लाली जी मैं कौन बनेगा चूतिया से कंजूस सर्जन जी बोल रहा हूँ आज हमारे साथ होट सीट पर बैठे है आपके पती स्रीमान चूतिया जी और वे एक सवाल में फर्स्ट के जिसके लिए वो आपकी साहता चाहते है आपको मिलते हैं पूरे तीस सेकेंड तीस सेकेंड के अंदर आपको अपने हजबन की साहता करनी होगी सर हमरा को भाग के ही खुल गया आज हमरा चूतिया आपके साथ होट सीट पर बैठा है आज इतक हम लोग ही इसको चूतिया बलाते थे आज के बाद पुरी दुनिया इसको चूतिया बुलाईगी हाँ तो लाली जी आपका समय सुरू होता है अब लाली हमरे कुल कितने बच्चे हैं option A2, option B4, option C6, option D8 हमरा तो एक पिंटुवा है और एक छुटकी है और तो कोई याद आनी डाया है दूई थोई है हाँ हाँ दूई को लॉक कीजिए sir A को लॉक कीजिए हाँ तो computer महस है option A2 को लॉक किया जाए अधबर आपने पहले प्रशन का सही उतर देख और आप जित चुके है पाँच हजार उपए अच्छा चूतिया जी अगर आपको बुड़ा न लगे तो क्या मैं आपसे एक प्रशन पूछ सकता हूँ हाँ हाँ पूछिए sir मुझे एक बात नहीं समझ मैं चूतिया जी आप और आपके पत्नी इतने कंफ्यूज क्यों हो गए थे कि आपके कितने बच्चे सर आपको देखके थोड़ा हम और हमड़ी पत्नी नर्वस हो गए थे इसलिए भूल गए थे ओ अच्छा अच्छा वाल फ्लिप हाँ तो स्रीमान चूतिया जी दूसरा प्रशन पत्चास हजार रुपए के लिए आपके स्क्रीन पर यह रहां टोल लाग में कितने जीडो होते हैं आप्सन ए तीन आप्सन बी पांच आप्सन सी साथ आप्सन टी तस हम औरे हिसाब से सर दस होना चाहिए एक बार आप फिर से सोच सकते हैं और अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप अपनी लाइफलेंड का इस्तिमाल करना चाहता हूँ स्री मन चूतिया जी फिप्टी फिप्टी लाइफलेंड का इस्तिमाल करना चाहते है ऐसलिए 50-50 लाइफलेंड को अंकित किया जाए दस जीरो कायब हो गया सर तब टो बे को लॉक कीजिए पांच जीरो हां तो कंप्यूटर महास है अप्सन बी को लॉक किया जाए अध्यूद आपने दूसरे प्रश्न का सही उत्तर दे कर आप जी चुके पच्चास हजार रुपे मेरे समझ में एक बात नहीं आ रही है कि इतने सीधे से प्रश्न के लिए भी आपको इतना समय लग गया और आप दस जीरो बोल रहे थे आकर ये दस जीरो आप कैसे रहे थ एक लाग में पांच जीरो होता है और दो लाग उसका डबल होता है तो उस हिसाब से दस जीरो होना चाहिए आपका ये कॉंसेट मुझको बिल्कुल वाहियात लगा हां तस्रीमा चूतिया जी तीसरा प्रश्न तो लाग रुपे के लिए आपके स्क्रीन पर ये रहा अभी क कित्ना समय ओ रहा है ऊप संझें एक बजडर है ऌप संप्सनबज दो बजडर ए और तीन बजडर ओपते चार बजडर ऑफ त्यू बहुत आसां सा फ्रस्न है इसका जवाब देने के लिए अपनी घरीं देख सकते अपने चुता विग सकते आपकी घरीं तेखिए नहीं दे काई ये उत्तर कलते हैं सही उत्तर आप्शन ऐयानिकि एक बज़़ है नहीं सर्थ दो बज़़़े हैं हमारी फेल होगा हमारी घरी में एक बज़ रहे हैं सर आपका घरी फेलोगा इसलिए तो चूतिया जी आप भी फेलोगा सर आपको हमको चूतिया बना दिये माफ किये जी का चूतिया जी आप तो पैदा इसी चूतिया है लेकिन हम आपको चूतिया ना बना सके अगर आप खेल जीद जाते तो हम ये कहते कि चूतिया बन गया चूतिया लेकिन हमें खेद है कि हम ऐसा ना कहे पाए आपको आपकी पत्नी का जो सपना था कि आपको सारी दुनिया चूतिया बुलाए वो सपना आपकी पत्नी का पूरा ना हो सका अब आपको पूरी दुनिया जूतिया नहीं बुलाएगी, अब आपको सिर्फ आपके धार वाले ही जूतिया बुलाएंगे माफ कीजियेगा सुरीमन जूतियाजी, आपका इतना बुरा वक्जल रहा है, कि हम आपको पटोडा मिन embodied art सकते हैं लेकिन स्रीमान चूतिया जी आपको निराब सुने की जड़त नहीं है भले इस साल आपको दुनिया चूतिया नहीं लेकिन नेक्स टाइम जब आप आईएगा तो आपको पूरी दुनिया चूतिया बुलाएगी